दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग, बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल gott technical. दोस्तों सिखाना मेरा काम, सीखना आपका। सीधे टॉपिक पर आ जाते हैं। YouTube पर अगर आप एज अ क्रिएटर हो तो यूज़ करते होगे कोई ना कोई बॉलीवुड Song या फिर किसी मूवी का छोटा मोटा पार्ट यूज़ करते होगे, या फिर आप अगर स्टेटस भी बनाते हैं तो यहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत आपका होती होगी, सबसे बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता होता होगा जब आपके चैनल पर आ जाता होगा copyright claim, या फिर बहुत बार ऐसा भी आ जाता है कि आपके चैनल पर copyright strike भी आ जाता है। लेकिन उससे कैसे बचा जाए, कैसे उससे कहा जाए उसको कि ये copyright claim जो है या ये copyright कंटेंट जो है मेरा, वो सिर्फ लोगों के नॉलेज पर्पज़ के लिए है, मैं जानबूझकर इसको नहीं डला रहा हूँ। तो अभी ऐसा करने के लिए दोस्तों आपको हर बार मेल देना पड़ता है, तो वो बार बार मेल देने की ज़रूरत आपको अब नहीं है, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं छोटा सा ये स्क्रीनशॉट, आपको सिर्फ ये डालना है दोस्तों। अब ये डालना कैसे है, कैसे इसको करना है, तो मैं आपको बता दूं कि ये मैंने comment में अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है। आप इसको कॉपी करके किसी ऐसी जगह पे सेव कर लीजिए जो आप बार-बार अपने youtube पर जितनी भी वीडियोस डालें सबके डिस्क्रिप्शन में लास्ट में ये मैसेज आप वहाँ पे दे दें। अब इस मैसेज में लिखा क्या है थोड़ा सा इसको पहले समझ लेते हैं। तो इसमें लिखा है कि ये जो भी कंटेंट मैंने यूज़ करा है वो सिर्फ और सिर्फ लोगों के नॉलेज पर्पस के लिए है, इसका उद्देश्य मैं कोई जानबूझकर इसको यूज़ नहीं कर रहा हूँ। तो ऐसा जब आप इसमें लिख के दे देते हो तो जो copyright claim आपको भेजता है वो एक बार सबसे पहले डिस्क्रिप्शन में देखता है कि इसने अथॉरिटी के लिए कुछ किया है या फिर नहीं, यानी कि अगर कंटेंट उठाया है तो उस कंटेंट के लिए कुछ लिखा है, उसके बारे में कुछ लिखा है कि ये मैं जानबूझ के ले रहा हूँ या नहीं, तो वो चीज़ पहले वो देख लेते हैं। जब आप ये मैसेज उसमें डाल देंगे तो हर बार कभी भी आपका कंटेंट copyright claim भेजने से पहले एक बार डिस्क्रिप्शन में जाकर विजिट करेगा, और जैसे विजिट करेगा वहाँ पे ये मैसेज होगा जिसमें ये ऑलमोस्ट लिखा हुआ है कि इसमें कोई भी उद्देश्य नहीं है बल्कि लोगों के नॉलेज पर्पस के लिए। तो सिर्फ आपको ये मैसेज डालना है दोस्तों। अच्छा, यहाँ आप दूसरी बात कर लेते हैं कि copyright कंटेंट जो होते हैं उसमें copyright claim किस कंडीशंस पे आते हैं। तो कंडीशन उनकी होती है कि कोई भी जो सॉन्ग्स है आप उसमें से 30 सेकंड का Song आप उठा सकते हैं, लेकिन वो भी कंटिन्यूज़ नहीं उठा सकते। यानी कि मान लो जैसे आपने 9 सेकंड का पहले ले लिया, 8 सेकंड का पहले ले लिया, इवन 10 सेकंड का आपने ले लिया, और 10 सेकंड के बाद थोड़ा सा आगे चल के आपने उसको जो बचा हुआ बीस, बीस सेकंड का या फिर उसमें भी पार्ट कर दिया, यानी कि 10 सेकंड पहले लगा दिया, 10 सेकंड बीच में लगा दिया, 10 सेकंड कहीं और लगा दिया। इस तरह से 30 सेकंड का अगर आपने उठा भी लिया तो पूरा 30 सेकंड नहीं 29 सेकंड होगा, 30 सेकंड भी आप पूरा नहीं ले सकते हो, तो उसमें भी copyright वो दे देते हैं। तो यहाँ पर अब देखिए क्या करने वाली बात थी कि अगर आप ऐसे ऐसे करके उठा रहे थे तो copyright कंटेंट आपका माना जाता था, लेकिन क्लेम आपका नहीं देता था। तो क्लेम इसीलिए नहीं देता था क्योंकि आप एक साथ उसको यूज़ नहीं कर रहे हो। लेकिन अब यहाँ पर होता क्या है कि यहाँ पर भी अब अगर 10 सेकंड का भी आप यूज़ कर रहे हो तो अभी वो क्लेम भेज सकता है, उसके पास अथॉरिटी है। लेकिन अब यूज़ आपने मैसेज को करना है, जो मैसेज मैंने आपको दे रखा है वो मैसेज आपको डालना है। अब यहाँ बात कर लेते हैं स्ट्राइक कैसे आ जाता है। तो स्ट्राइक जब आता है जब आप किसी भी अथॉरिटी को, यानी कि मान लो किसी के कंटेंट को जानबूझ कर आप डाल रहे हो बिना उसके और बिना उसके परमिशन के और बिना उसको किसी बेनिफिट के, यानी कि बेनिफिट इन द सेंस के उसको किसी भी चीज़ का प्रॉफिट नहीं दोगे आप और उसका कंटेंट को यूज़ करोगे और यूज़ करने के बाद अगर वो क्लेम भेजता है और उस क्लेम का आप रिप्लाई नहीं करते हो, यानी कि मान लो अगर किसी ने क्लेम भेजा आपके पास और आपने उसका रिप्लाई नहीं करा कि ये जो है copyright कंटेंट मैं इसका आपको कुछ परसेंट दे दूंगा या फिर ये पूरी वीडियो आपकी है, कंटेंट आपका है, मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ सिर्फ नॉलेज पर्पज़ के लिए, अगर इसका ये रिप्लाई आप नहीं देते हो तो वो क्या करता है, उसके पास परमिशन होती है क्योंकि चीज़ उसकी है, तो वो copyright पहले क्लेम भेजेगा। क्लेम अगर आपने नहीं देखा, अनसुनी कर दिया, अनदेखा कर दिया, तो उसके बाद उसके पास पूरा हक होता है कि आपको वो स्ट्राइक भी भेज सके। जब आपके पास स्ट्राइक आ जाता है तो जैसा कि आप सब लोगों को पता है, स्ट्राइक तीन महीने तक रहता है, एक चैनल पर एक स्ट्राइक तीन महीने तक रहता है और अगर तीन महीने के अंदर अंदर तीन स्ट्राइक आ जाते हैं तो आपका चैनल टर्मिनेट भी हो सकता है, बंद भी हो सकता है, एडसेंस डिसेबल भी हो सकता है, या बहुत कुछ ऐसी कार्रवाई आपके चैनल पर करी जा सकती है यूट्यूब की तरफ से, जो कि आप अगर ऐसा हो जाता है तो तो स्ट्राइक से तो बिल्कुल बिल्कुल बच के रहें। और अगर गलती से भी आपका copyright कंटेंट, copyright claim आ जाता है, उसको उठा के तुरंत के तुरंत शेयर कर दो, यानी कि उसको प्रॉफिट शेयर कर दो। लेकिन हाँ, यहाँ पर एक चीज़ देखने वाली, बहुत ध्यान देने वाली बात है, जैसे कि बहुत सारे मेरे पर comment आ चुके हैं और उन comment में ये बोलते हैं मेरे को लोग बाग, मेरे सब्सक्राइबर्स, मेरे व्यूअर्स, कि मैं अपना ओरिजिनल कंटेंट बनाता हूँ या फिर मैं मेहनत करके जो भी कुछ बनाता हूँ वो मुझे श्योरिटी है कि वो मेरा है, लेकिन फिर भी copyright claim आ जाता है और मुझे हर बार की तरह उसको क्रेडिट देना पड़ता है। तो यहाँ पर आपको देखने वाली बात है कि आप ऐसा ना करें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है YouTube की नज़रों में भी जो चीज़ आप अच्छे से बना रहे हो क्रिएट करके, वो YouTube की नज़रों में कई बार ऐसी हो जाती है कि वो copyright या फिर कहीं ना कहीं सिमिलर आ जाती है, कहीं ना कहीं उसका टचअप आ जाता है, तो उसकी बिहेव पर वो आपको copyright कंटेंट के लिए क्लेम भेज देते हैं। लेकिन क्लेम भेजने का मतलब ये नहीं कि आप उसको एक्सेप्ट कर लो हर बार की तरह। अगर आपने उसको यूज़ करा है तो तो आप ठीक है क्रेडिट दो, लेकिन आपने उसका कंटेंट ही यूज़ नहीं करा है और आपका ओरिजिनल कंटेंट है, आपका क्रिएट किया हुआ कंटेंट है, तो आप उसमें लिख सकते हो, ऑप्शंस उसमें मिलते हैं कि ये मेरा ओरिजिनल कंटेंट है और इसका किसी से कोई लेन देन नहीं है और ना ही ये किसी और के पास है, तो आप ऐसा भी उसमें लिख सकते हो। तो उसके बाद क्या होगा, वो यूट्यूब दोबारा कभी उस पर नहीं देखेगा और उसकी जांच पड़ताल भी नहीं करेगा। लेकिन यहाँ याद रखना कि अगर आपका ओरिजिनल है तभी आप ऐसा कर सकते हो। अगर बार बार आपने किसी ओरिजिनल कंटेंट को भी देख के अगर आपने ये करना शुरू कर दिया तो चैनल आपका टर्मिनेट भी हो सकता है बिना किसी रीज़न के। तो दोस्तों आज की वीडियो कैसे लगी हमें comment करके ज़रूर बताएं। यूट्यूब से जितने भी रिलेटेड क्वेश्चन हैं आप हमें comment करके ज़रूर पूछ सकते हो। दोस्तों आज के लिए बस इतने ही। चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाओ। बाय।